jammu-कश्मीर में विधानसभा चुनावों की वोटिंग चल रही है। आज पहले दौर की वोटिंग हुई और लोगों ने बढ़ चढ़कर यहां पर वोटिंग की, लेकिन जम्मू-कश्मीर में वोटिंग से घाटी का माहौल किस तरीके का है, लाल चौक से कश्मीर के दिल की बात सुनिए।
इंडिया की खास बात क्या है? इंडिया की खास बात यह है कि वो अपने पास्ट को जिस खूबसूरती के साथ सेलिब्रेट करता है, नहीं नहीं नहीं, इंडिया की खास बात क्या है? इंडिया की खास बात यह है कि जिस तरीके से इंडिया अपने पास्ट को सेलिब्रेट करता है। देश तो बहुत हैं, लेकिन इनक्रेडिबल इंडिया के नाम से इंडिया को जाना जाता है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर हर मजहब के लोग हैं, हर इंसान यहाँ पर मिलजुल के रहता है। क्या खूबसूरती के साथ पास्ट को सेलिब्रेट किया जाता है, हिस्ट्री को सेलिब्रेट किया जाता है। और आज हम ऐसी ही एक खूबसूरत जगह पर हैं, हम हैं श्रीनगर में। इस समय हम डल लेक में मौजूद हैं, शिकारा में हम लोग मौजूद हैं। फ्लोटिंग मार्केट्स तो आप सभी ने बहुत देखी होंगी, वियतनाम में है, थाईलैंड में है, लेकिन सबसे खूबसूरत मार्केट अगर कोई देखने को मिलती है, फ्लोटिंग मार्केट अगर देखने को मिलती है तो वो मिलती है कश्मीर में, यानी श्रीनगर में। और ये सारे विजुअल्स हम आपको दिखा रहे हैं श्रीनगर से। क्यों? क्योंकि 10 साल बाद जहां पर इलेक्शन होने वाला है, वहीं कश्मीर में किस तरीके से खूबसूरती वैसी ही बरकरार है। डेवलपमेंट का नाम अगर हम करते हैं या डेवलपमेंट की हम बात करते हैं, एम्पावरमेंट की अगर हम बात करते हैं, तो किस तरीके से जो खूबसूरती इंटैक्ट हो रखी है वो हम आप सबको दिखा रहे हैं। देखिए यहाँ पर तमाम जो है, जो फ्लोटिंग मार्केट इसको नाम दिया गया है, अब चाहे वो हैंडीक्राफ्ट हो, बैग्स हो, तमाम चीज़ें हों, वो सभी आपको यहाँ पर देखने को मिल जाती है। अलग-अलग जो मार्केट्स हैं, अलग-अलग जो स्टॉल्स हैं, वो यहाँ पर लगी हुई हैं। आप देख सकते हैं किस तरीके से, क्योंकि यहाँ पर कई तमाम टूरिस्ट आते हैं तो यहाँ पर पानी की बॉटल्स हो या अरेंजमेंट्स हो तमाम खाने के, वो भी यहाँ पर लगे हुए हैं। और ख़ास तौर पर अगर हम बात करते हैं फ्रूट शॉप की, तो यहाँ पर आपको फ्रूट शॉप मिलेगा, वेजिटेबल मार्केट्स मिलेंगी। तो ये एक तरीके की फ्लोटिंग मार्केट जो है, एक नायाब मार्केट जो है, वो लोगों को देखने को मिलती है। कश्मीर का सबसे ज्यादा अट्रैक्टिव पॉइंट अगर कुछ रहता है तो वो ये रहता है डल लेक। हालांकि अपने आप में जिसे एक कहावत है या एक सेइंग है, ज्वेल इन द क्राउन कहा जाता है, यानी कश्मीर को रिक्रिएशन में अगर हम बात करते हैं या खूबसूरती की बात करते हैं तो डल लेक की जब बात आती है तो ज्वेल इन द क्राउन कहा जाता है। लेकिन ये फ्लोटिंग मार्केट अपने आप में एक खूबसूरती, एक टूरिस्ट अट्रैक्शन बन जाती है। आप देख सकते हैं कि किस तरीके से यहाँ पर कई ऐसी दुकानें भी लगी हुई हैं, क्योंकि ड्राई फ्रूट्स का यहाँ पर जो दुकान है वो लगी हुई है, तमाम जो ईटेबल्स है उनकी दुकान यहाँ पर लगी है। और आप देख सकते हैं चाहे वो लेफ्ट हो राइट हो, ये एक लंबा स्ट्रेच है जहाँ पर लोग जो हैं।
एक तरीके से व्यापार। गुफ्तगू कर लूंगी कि आखिर क्या कुछ खास, किस तरीके से आ, उबैद जो है आ, वो लोकल यहाँ के रहने वाले हैं, उनसे जानने की कोशिश करते हैं कि आखिर क्या कुछ माहौल चल रहा है। जब इतनी खूबसूरती है तो थोड़ी बहुत इलेक्शन की भी बात हो जाएगी और थोड़ी बहुत इस मार्केट के बारे में। उबैद, आप हमको बताइए कि क्या कुछ खास इस मार्केट में देखने को मिलता है? मीना बाजार भी कहा जाता है इसे।
जी यहाँ पे मीना बाज़ार भी बता रहे हैं, ये बहुत फेमस मार्केट है यहाँ कश्मीर का। यहाँ पे शॉल वगैरह मिलते हैं, ज्वेलरी मिल रही है यहाँ पे, फेमस शिकारा भी है। <clears throat> बहुत यहाँ पे टूरिस्ट आ रहे हैं, फ्लो यहाँ पे बहुत, इधर जगह भी नहीं होती इतनी यहाँ पे, तो वेरी नाइस ब्यूटीफुल मार्केट।
और कुछ क्या खास बात आप इस मार्केट के बारे में बता सकते हैं, क्योंकि आपने कहा टूरिस्ट आ रहा है, सब कुछ आ रहा है। अगर इलेक्शन की भी हम बात करते हैं, चलो मैं एक सवाल इलेक्शन पे भी ले लेती हूँ। 10 साल बाद यहाँ पे इलेक्शन हो रहा है, तो आपको क्या लग रहा है कि पार्टी इंपॉर्टेंट है, डेवलपमेंट इंपॉर्टेंट है, किन मुद्दों पर यहाँ पे चुनाव, इस बार चुनावी रंग जो है वो देखने को मिलेगा?
यहाँ तो पार्टी का अभी तो कुछ वो तो पता नहीं इशू कैसा है, तो वो तो अभी तो हम देख सकते हैं कौन जीतेगा। तो
क्या मुद्दे रहेंगे इस बार, क्या लग रहा है क्या मुद्दे होने चाहिए? अच्छा, डेवलपमेंट अगर हम बात करते हैं तो कैसी डेवलपमेंट हुई है कश्मीर में?
कश्मीर तो बहुत अच्छा है, डेवलपमेंट तो अच्छी हुई है यहाँ पे, तो स्मार्ट सिटी भी बनाई है यहाँ पे, बहुत डेवलपमेंट हुई, बहुत डेवलप भी हो गया कश्मीर अब।
अच्छा, आपने स्मार्ट सिटी की बात की है तो उबैद हमारे दर्शकों को भी ये बता दे कि उबैद लगातार हमें ये बता रहा था कि जिस तरीके से रोड्स कंस्ट्रक्ट हुए हैं, हाईवेज कंस्ट्रक्ट हुए हैं, तो वो स्मार्ट सिटी के तहत हुए हैं, क्योंकि वहां पर लाइट्स अच्छी लग गई है। क्यों उबैद?
हाँ, स्मार्ट सिटी तो यहाँ पे सबसे बड़ी अच्छी बात है, यहाँ के रोड्स भी अच्छे बने हैं, तो गाड़ियाँ भी अच्छी तरीके से अब चल रही है, और तो यहाँ पे कोई जैम वगैरह कुछ नहीं रहता, वेरी नाइस।
अच्छा, जाम भी नहीं रहता है।
नहीं, बस अच्छा लगा।
और अच्छा, अगर हम मिलिटेंसी की बात करते हैं, क्योंकि काफ़ी मिलिटेंसी देखने को मिलती थी, एक डर बना रहता था, उससे क्या निजात मिला है, उससे क्या रिलीफ मिला है? चाहूंगी मेरे वीडियो जर्नलिस्ट अगर दिखा पाए कि किस तरीके से यहाँ पर जो शॉल फैक्ट्री शोरूम है, न्यू एशियन हैंडलूम एम्पोरियम इसे कहा जाता है, देखिए नाम भी यहाँ पर लिखा हुआ है, बहुत खूबसूरती के साथ जो एक कारीगरी है वो भी आपको देखने को मिल रही है कि किस तरीके से यहाँ पर जो लोग हैं वो अपनी अपनी स्टॉल्स जो है वो लगा रहे हैं। चाहे वो लेफ्ट हैंड साइड पे देखिए, आपको दोनों ही साइड पे एक बहुत ही खूबसूरत जो कारीगरी है लोगों की वो देखने को मिलेगी। और आप देख सकते हैं, अगर भैया मैं आपसे कहूंगी थोड़ा सा अगर आप वहां पे ले लें, मैं उनसे बात करने की कोशिश करूंगी, क्योंकि क्राफ्ट जो है आप देखिए, हम आपको दिखा रहे हैं कि किस तरीके से जो क्राफ्ट है वो यहाँ पर आ, वो अपनी कारीगरी कर रहे हैं, हाथों से वो बना रहे हैं, क्योंकि हैंडी जब हम कोशिश करती हूँ, मैं कोशिश करूंगी ऊपर जाने की यहाँ पर कि तो हम फ्लोटिंग मार्केट में हैं और फ्लोटिंग मार्केट में आ, मुझे चालीस साल कम से कम इन्होंने बताया। सर कितने सालों से आप आ, ये सब कर रहे हैं?
हमारे चालीस साल से ऊपर करते हैं मगर अस्सी साल से हम उम्र आज आज उम्र है।
और ये क्या कुछ हमारे दर्शकों को बताएंगे कि आखिर क्या है, क्या आप बनाते हैं, क्या है ये?
ये तो लकड़ी का सामान है, अखरोट का सामान।
ये अखरोट की लकड़ी से आप बनाते हैं।
हाँ बस हाँ लकड़ी का लकड़ी है।
तो इसको पूरा आपने तराशा है, इसको शेप दी है।
हाँ बरोबर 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 शेप देती है इसको बरोबर।
और यहाँ पर अगर हम फ्लोटिंग मार्केट की बात करते हैं तो बहुत फेमस है ये फ्लोटिंग मार्केट। यहाँ पर आप कितने टाइम से हैं?
हमारे तकरीबन तकरीबन चालीस ऊपर पर।
चालीस ऊपर साल हो गए हैं।
हाँ।
तो आ, कैसा लगता है अगर, क्योंकि 10 साल बाद मैं आपसे अगर थोड़ी सी राजनीति के बारे में भी बात करूं, 10 साल।
अभी आग भी ख़त्म हो गया इसीलिए।
अच्छा, आग भी खत्म हो गई है चलते चलते, काम करते करते।
हाँ आग भी ख़त्म हुई। आज तो हम यही पकड़ गए मगर उसको न, उस तरफ से नक्शा बनाते हैं वो।
अच्छा, आप इस तरीके के ये बताना चाह रहे हैं कि किस तरीके के जो नकाशी है वो करते हैं इस तरीके।
हाँ हाँ वही ना अंदर देखो ना अंदर देखो ना। के हैं।
सर आ, मैं आपसे ये भी पूछना चाहूंगी क्योंकि 10 साल बाद अब इलेक्शन हो रहा है, तो आपको क्या लग रहा है किन मुद्दों पर इलेक्शन होना चाहिए इस बार? क्या मुद्दे होने चाहिए?
एक बार क्या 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 करना पता नहीं है।
मुश्किल है कहना, पर अभी अगर हम बात करते हैं डेवलपमेंट की तो डेवलपमेंट अच्छा खासा हुआ है?
हाँ बहुत बहुत। नवाज़ नवाज़ जर्सी ने नहीं बताए। ये तो बस हम यही है।
नहीं पता। अच्छा, बस अपना काम है जो आप करते हैं यहाँ पर।
हाँ हाँ बस। वो तो छोटा छोटा बच्चा वो बदले हमको नहीं करेंगे।
अच्छा, तो इस तरीके से जो नक्काशी है वो बहुत खूबसूरती के साथ यहाँ पर, वो अभी भी 80 साल की उम्र है लेकिन 80 साल की उम्र में भी वो नक्काशी करते नजर आ रहे हैं। लेकिन हम आपको एक बारी एक पिक्चर और व्यू दे देते हैं कि किस खूबसूरती के साथ यहाँ पर अगर हम बात करते हैं फ्लोटिंग मार्केट की, क्योंकि हम श्रीनगर में है, एक खूबसूरत जगह पर इस समय हम मौजूद हैं, तो यहाँ पर किस तरीके से लोग अपना व्यापार भी चला रहे हैं, टूरिस्ट अट्रैक्शन जो है वो भी यहाँ पर देखने को मिल रही है। तमाम चीजें आप यहाँ पर देख सकते हैं कि किस तरीके से लोग आते हैं यहाँ पर, जो अलग-अलग चीजें हैं उनको परचेज भी करते हैं। साथ ही साथ जो डिस्प्ले ऑफ आर्ट है वो भी आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा, यानी जो लोग हैं वो किस तरीके से अपनी आर्ट को यहाँ पर एक फ्लोटिंग यानी डल लेक के ऊपर फ्लोटिंग मार्केट पे डिस्प्ले करते हैं। अब चाहे वो सब।